नमस्कार दोस्तों, आज मैं australian opal के बारे में आपको बताऊंगा। Australian opal की अगर हम बात करें तो ये चार मेन माइंस ऑस्ट्रेलिया में हैं, वहाँ से ये आता है। मैं खुद दोस्तों छः साल तक ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड में रह के आ चुका हूँ। इस रीजन का होने की वजह से मुझे australian opal सबसे ज़्यादा पसंद है। अगर australian opal की बात करें तो इसकी खासियत है इसकी फ़ायर। तो अगर हम बात करें इसकी रेंज की तो फायरी ओपल जिसकी फ़ायर सरफेस पे हो और एक साइडेड फायर हो तो ये आपको तीन हज़ार पर कैरेट से शुरुआत इसकी हो जाएगी। और अगर हम बात करें अच्छी खासी फायर अगर आपने लेनी हो स्टोन में तो वो छः हज़ार से लेके पंद्रह हज़ार पर कैरेट तक इसकी रेंज आएगी। अब आपको जो स्क्रीन पे मैं दिखाने जा रहा हूँ बारी बारी ये कुछ रेंजेस अवेलेबल है और इनके प्राइसेस भी आपके सामने लिखे हुए हैं। दोस्तों Australian opal one of the best variety रहेगा ओपल के लिए। अगर आप ethopianopal के लिए जा रहे हो तो मत जाना, because उसकी जो क्वालिटी है बहुत ही ख़राब है और वो पानी में जैसे आप डालोगे तो फायर भी गायब हो जाएगी उसकी, और धीरे धीरे उसकी फायर जो है बिट जाती है और स्टोन भी टूट जाता है। मेरे पास अक्सर लोग आते हैं कि हमने पंद्रह हज़ार का ethopianopal लिया था जिसकी लुक ऐसी थी कि वो दो लाख में भी ना मिले australian opal में, और वो जो है उनका विद इन वन वीक ही टूट गया। ऐसा होता है दोस्तों, आप पंद्रह हज़ार अपना वेस्ट मत कीजिए। आप australian opal में तीन हज़ार पर कैरेट के हिसाब से आप चार कैरेट का पीस ले लीजिए। अगर आपका बजट उससे भी कम है तो आप दो हज़ार पर कैरेट का भी ले सकते हो। तो हमारे पास हर रेंज आपको मिल जाएगी स्टार्टिंग फ्रॉम टू थाउजेंड पर कैरेट, और इसकी जो अच्छी रेंज आपकी आनी आनी है वो छः हज़ार के आसपास आएगी। इसमें फ़ायर अच्छी मिल जाएगी और आपका स्टोन भी अच्छा लग, लगेगा और दिन में भी आप इसकी फ़ायर देख पाओगे। ये इसकी क्वालिटी रहेगी। Australian opal के लिए आप हमसे संपर्क कर सकते हो। हम डायरेक्टली इंपोर्ट करते हैं रफ़ को और उसके ऊपर वर्क करते हैं। So we don't have any middle man. So आपको जो यहाँ पे डील मिलेगी वो कोई भी आपको नहीं प्रोवाइड कर पाएगा। You will be getting an awesome deal. So thank you so much for watching this video. Have a lovely day ahead.